साथियों नमस्कार, मैं हूं पराग और आप सभी का एक बार फिर से मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। साथियों, आज की सबसे बड़ी खबर पर बातचीत करते हैं जो लगातार वायरल हो रही है और इसे टीवी अखबार भी दिखा रहा है। टीवी अखबार इसे क्यों दिखा रहा है? क्योंकि ये देश के तमाम हिंदुओं के भावनाओं का बात है। आपको बता दें कि तिरुपति बालाजी के मंदिर में जो लड्डू चढ़ता था उसकी जांच सैंपल रिपोर्ट आ चुकी है। उस सैंपल रिपोर्ट में लोगों ने कहा कि बीफ मिलाया जाता है, जानवर के मांस मिलाए जाते हैं, लेकिन रिपोर्ट कुछ अलग बता रही है। आज इस वीडियो में आपको बताएंगे वो सारी खबर जो आपके लिए सुनना बहुत ज़रूरी है। अब बात करते हैं थोड़ा राजनीति की। तो राजनीतिक बात यह है कि मायावती जी के दो कमेंट आए हैं और दोनों में ही तमाम सरकारों को उन्होंने घेरा है, तमाम राज्य की सरकारों को। और सबसे बड़ी खबर ये है कि बहन जी ने कहा कि तमाम जगह के राज्य सरकारें अगर चाह लें तो उनके राज्य में कानून व्यवस्था कायम हो जाए। सोचिए बहन जी की कितनी जो है सोच सही है। खैर आपको बता दें कि आज एक बड़ी खबर और वायरल हो रही है, एक तस्वीर। इस तस्वीर को आप देखिए, इसके बारे में हम आपको बताएंगे पूरी तरीका से। और फरीदाबाद के पृथला में विधानसभा में चंद्रशेखर आज़ाद की धमाकेदार रैली हुई है। बहुत सारे लोग पहुंचे थे उस रैली में। ये सबसे बड़ी खबर है। सोचिए एक फोटो जो है वायरल किया जा रहा है भूपेंद्र सिंह हुड्डा का और कुमारी शैलजा का, जो काफ़ी पुराना तस्वीर है, मतलब लोकसभा का तस्वीर है ये, जिसे वायरल किया जा रहा है। और सबसे बड़ी खबर ये है दोस्तों कि बहुजन समाज पार्टी के सुपरस्टार नेता आकाश आनंद रैली पर रैली करते जा रहे हैं और ये सबसे बड़ी बात है। लेकिन आपको पवन कल्याण के बारे में बताएंगे। सुपरस्टार पवन कल्याण, फिल्मी सुपरस्टार साउथ के पवन कल्याण सिंह ने व्रत रखने जा रहे हैं। ग्यारह दिन के लिए वो व्रत रखेंगे। लेकिन सबसे बड़ी खबर एक आई है जो आप लोगों में से है, कुमार माही करके आईडी है, इन्होंने लिखा कि आकाश आनंद का क्या पता कब बहन जी इनको निकाल दें। मतलब लोग बहुजन समाज पार्टी पर विश्वास करना चाहते हैं, लेकिन ये सोचते हैं कि जब बहुजन समाज पार्टी के मुख्य लीडर आकाश आनंद को निकाल दिया जाता है तो हमारी क्या वैल्यू रहेगी। खैर इन तमाम खबरों पर बातचीत करेंगे और इन पर आपके जवाब भी हम चाहेंगे। चलिए आज की वीडियो हम शुरू करते हैं। साथियों, सबसे बड़ी खबर यह है कि आप लोग जिस विधानसभा से देख रहे हैं उस विधानसभा से एक खबर जरूर लिखिएगा, अपने विधानसभा का नाम भी लिखिएगा ताकि हमें पता चल सके कि किस विधानसभा से क्या स्थित है। आपको बताते हैं कि तिरुपति बालाजी में जो प्रसादम चढ़ाए जाते थे, लड्डू चढ़ाए जाते थे, उसकी जो रिपोर्ट आई है वो वाकई में जानवरों की चर्बी की थी या फिर कुछ और था। जानवरों में कई जानवर आ जाते हैं, लेकिन बीफ में सिर्फ एक ही जो है जानवर आता है। तो आप लोगों को बता दें कि इसमें सोयाबीन का तेल पड़ता था।
चौंकिए मत, सोयाबीन का तेल, तिरुपति बालाजी मंदिर में जो लड्डू चढ़ाया जाता था उसमें सोयाबीन का तेल पड़ता था। सोयाबीन का तेल, सनफ्लावर का तेल, जैतून का तेल, नारियल का तेल और कटन सीड और अलसी, और साथ में आपको बता दें तीन पॉइंट यहाँ पर और हैं, जो फिश ऑयल था, लार्ज था, बीफ टैलो था। बीफ टैलो क्या होता है जानिए। बीफ टैलो होता है जानवरों की चर्बी को धीमी आंच पर पकाया जाता है, पकाने के बाद सिर्फ फैट रह जाता है, घी के जैसा दिखता है, और सुअर की चर्बी से बनाया जाता है। यह भी चिकना होता है जिसे आसानी से मिलावट कर सकते हैं, लार्ड इसे कहते हैं। तो साथियों ये सारी रिपोर्ट मैं दैनिक भास्कर के बता रहा हूँ, आप लोग चाहें तो दैनिक भास्कर पर जाकर देख सकते हैं। तो आप सोचिए कि तिरुपति बालाजी प्रसादम में सुअर के भी चर्बी मिलाए जाते थे, कितनी शर्मनाक बात है। देश के तमाम हिंदुओं के भावनाओं को ठेस पहुंचाया। उस कंपनी को तत्काल प्रभाव से बंद करना चाहिए था, लेकिन नहीं, नहीं बंद होगा। क्यों? भारत देश बीफ एक्सपोर्ट में दुनिया में दूसरे नंबर पर है। तो जब गाय जानवरों के गोश्त जब बिकते हैं तो उनकी चर्बी कहाँ जाएगी? दिमाग लगाइए थोड़ा बहुत, उनकी चर्बी को ही यहाँ यूज किया जाएगा ना। तो ये खैर बड़ी बात है। अब आपको बताते हैं यूपी को लेकर के बहन जी ने बड़ी खबर लिखी है। यूपी, बंगाल, उड़ीसा, कर्नाटक समेत देश भर में महिलाओं के साथ दिल दहला देने वाली बढ़ती घटनाओं को लेकर आरोप प्रत्यारोप की संकीर्ण राजनीति करना अति दुखद, जबकि यह समय गंभीर चिंतन का है कि महिला सुरक्षा एवं सम्मान को लेकर सरकारों की नियत व नीति में अत्यधिक खोट तो नहीं है। बहन जी इसी के साथ दूसरी खबर लिखती हैं कि एक के बाद एक हो रहे ऐसे जघन्य अपराधों में प्रथम दृष्टया सरकार की लापरवाही एवं पुलिस की संलिप्तता स्थिति को और भी अधिक गंभीर बना रही है, जिसे त्याग कर सभी को निष्पक्ष व गंभीर होना जरूरी है, ताकि ऐसे जघन्य अपराधों से होने वाली बदनामी व देश को बचाया जा सके। तो मैं इसीलिए कहता हूं कि बहन जी जैसा नेता कोई नहीं है। बहन जी ने दोनों कमेंट लिखे और दोनों कमेंटों में देश को सर्वोपरि माना, महिलाओं को सबसे बड़ा जो है दर्जा दिया, सर्वोपरि माना। एक महिला की दर्द महिला ही समझ सकती है।
इस देश में हो रहे लूट, अपहरण, रेप, हत्याकांड, तमाम ऐसे जो है उत्पाद हो रहे हैं जिसकी जितनी निंदा की जाए उतना कम है। मायावती जी ने खुला विरोध किया यूपी, उड़ीसा, तमाम बंगाल, तमाम जो है राज्यों का, जहां पर ऐसे जघन्य अपराध हो रहे हैं। मैंने साफ तौर पर कहा कि देश की बदनामी न हो, इसीलिए सरकार को सख्त कार्रवाई करनी चाहिए। तो ये तमाम बड़ी खबर है जो आज वायरल हो रही है और इन तमाम खबरों पर बातचीत करना बहुत ज़रूरी था। ये तस्वीर मैंने कहा था, देखिए ये तस्वीर है एक डीएम साहिबा की, और डीएम साहिबा बहुजन समाज से आती हैं। बहुजन समाज से आने की वजह से ये तमाम जो है वो काम करना जानती हैं जो बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किया, बहन कुमारी मायावती जी ने किया, मानवर कांशीराम साहब ने किया, फूले साहू अंबेडकर ने किया, तमाम प्रिया ललित सिंह यादव, तमाम बहुजन नेताओं ने किया, वो काम ये भी करना जानती हैं। और ठीक देखिए स्कूल का जायजा ले रही हैं कि कैसा खाना स्कूल में बच्चों को मिलता है। ऐसा काम सिर्फ और सिर्फ बहुजन विचारधारा के लोग ही कर सकते हैं। आपको बता दें टीना ढाबी मैम हैं जो तमाम जो है समाज सुधारक के साथ साथ इस देश को सुधारने की भी कोशिश कर रही हैं। सबसे बड़ी खबर आपको बता दें, फरीदाबाद की पृथला विधानसभा में चंद्रशेखर आज़ाद धमाकेदार रैली, उबड़ा विशाल जनसैलाब। तो चंद्रशेखर भी हरियाणा में जनसैलाब पर जनसैलाब किए जा रहे हैं। वहां पर दुष्यंत चौटाला के साथ गठबंधन में हैं। खैर इनके बारे में प्लीज़ दो शब्द जरूर लिखेगा क्योंकि ये भी बहुजन समाज को ही नेतृत्व कर रहे हैं। अब ये तस्वीर आप देखिए जो मैंने पहले भी दिखाया, ये तस्वीर है कुमारी शैलजा जी का और भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी का। ये तस्वीर इस समय वायरल की जा रही है कि अब भूपेंद्र सिंह हुड्डा और कुमारी शैलजा में कोई अनुबंध नहीं है। मतलब आपको बताते हैं, हरियाणा में कुछ ऐसा हुआ था कि 35 सीटों को रिकमेंड कर रही थी कांग्रेस से कि इतने जो है हमारे विधायक जो है लड़ाया जाए चुनाव में, लेकिन नहीं, बहत्तर सीटों पर हुड्डा परिवार लड़ रहा था नब्बे में। तो ये सबसे बड़ी खबर है और आपको बताते हैं वो खबर आप सुनिए। क्रांति कुमार लिखते हैं, देर से जागे लेकिन दुरुस्त जागे हैं। लिखते हैं, बहुजन समाज पार्टी के सुपरस्टार नेता आदरणीय आकाश आनंद को दोबारा खड़ा करने के लिए हरियाणा चुनाव में कड़ी मेहनत कर रहे हैं। उनके प्रचार प्रसार में काफी भीड़ उमड़ रही है। बीएसपी के लिए वो उम्मीद की किरण है। हरियाणा में 25 परसेंट आबादी एससी समाज की है और बड़ी तादाद में ओबीसी की बहुत सी जातियां बीएसपी को उम्मीद भरी नज़र से देखती हैं। आकाश आनंद अपनी सभा में सांपनाथ और नागनाथ दोनों को आड़े हाथ ले रहे हैं। नागनाथ यानी बीजेपी की निंदा और मुखर होकर करते हैं। यही उनकी अदा मुझे पसंद आई है। आखिर कोई तो है बीएसपी में जो बीजेपी के आमने सामने की लड़ाई लड़ना चाहता है। जय भीम, जय बसपा। ये क्रांति कुमार लिखते हैं, देर से जागे लेकिन दुरुस्त जागे हैं। खैर ये बड़ी खबर है। पवन कल्याण के बारे में कहा जाता है कि पवन कल्याण ने कहा कि तिरुपति बालाजी का जो भी लड्डू खाया है वो पश्चाताप जरूर करे। सोचिए, ग्यारह दिनों के लिए व्रत रखने जा रहे हैं।
तो ये तमाम आज की बड़ी खबर थी जो वायरल हो रही थी। आप लोग अपनी राय प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा दोस्तों, और जिस भी विधानसभा से आप देख रहे हैं उस विधानसभा का नाम जरूर लिखिएगा। इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। जय भीम, नमो बुद्धाय।